आंदोलन के इतिहास में उन्नीस सौ बयालीस की क्रांति को भुलाया नहीं जा सकता। महात्मा गांधी ने आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को मुंबई के ग्वालिया टैंक मैदान से क्विट इंडिया मूवमेंट का नारा दिया था, अंग्रेजों भारत छोड़ो, और उसके बाद देश आज़ाद हुआ था। आज हम हैं कई महान शख्सियत के साथ, एक परिचय तो आप जानते ही होंगे, श्री kamal tawari जी, जिनके साथ मैंने दो दो वीडियो किया था। भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी रहे हैं और डी एम से लेकर कमिश्नर, सचिव, प्रमुख सचिव, पी एम ओ, योजना आयोग तक की यात्रा आपने किया। ये आप देख रहे हैं फक्कड़ जीवन है, पहले भी मैंने बताया है, यह भगवान बुद्ध की प्रतिमा है। हम इस समय तिब्बती मंदिर सारनाथ में हैं। आ, मैडम का परिचय टावरी साहब स्वयं कराएंगे।
आप इरमेल जी है और आप एंथ्रोपोलॉजिस्ट है और इनका रुचि है कि समाज में जो विसंगतियाँ होती है, जो समाज अपने को समझ नहीं पाते हैं, तो उसका अध्ययन किया जाए और समाज कैसे मजबूत बने और कैसे सशक्त बने, नॉन वायलेंस, शाकाहार और प्रेम मोहब्बत के साथ विकास कैसा हो जिसको सबको मौका मिले, तो उस पर आप अध्ययन करते रहते।
जी जी। What is your country madam?
I was born in Germany.
Oh madam से हम बात करेंगे, आ, उसके पहले एक और परिचय हम
Germany.
मल्होत्रा जी,
जानना चाहते हैं।
नमस्कार, मैं doctor Sanjay Mehrotra, Indian Association of Japan की तरफ से आया हूँ। काशी मेरा जन्म स्थान भी है, कर्म स्थान भी रहा है।
और आप जापानी रहते हैं, japan के सिटीजन भी है आप?
अभी मैं japan में हूँ। जी, japan के सिटीजन नहीं हूँ।
अच्छा, लेकिन आपकी बीवी जापानी है?
जी नहीं, ऐसा है कि मैं तो अकेले ही हूँ अभी देख रहे हैं।
अच्छा, अभी अकेले। अच्छा अच्छा अच्छा, लेकिन japan आपका बेटा।
चलिए, अकेला जीवन जिनका है वह बड़े चरम पर गए हैं, जैसे प्रधानमंत्री जी, यहाँ के मुख्यमंत्री जी, अकेला जीवन आपका भी है। चलिए आज हम कुछ बात करते हैं अगस्त क्रांति पर। टावरी साहब, अगस्त क्रांति में बड़े लोगों का बलिदान हुआ। यह मनसा थी अपना देश आज़ाद होगा, आज़ाद लोग रहेंगे, अपना शासन होगा, अपना प्रशासन होगा, सभी गरिमा के साथ, डिग्निटी के साथ जीवन जिएंगे। और ये हमारे संविधान में भी वर्णित है, डिग्निटी का उल्लेख है आर्टिकल इक्कीस में। तो किस प्रकार की डिग्निटी आज आप देख रहे हैं, किस प्रकार बेरोजगारी है, भूखमरी है, दवा के अभाव में लोग मर रहे हैं, क्या आप तो अनेकों देश का भ्रमण किए हैं।
दोस्तों, हमारा दो तीन बिंदु पे बड़ा स्पष्ट मत है कि एक तो अपने को गलतियों से सीखना चाहिए।
जी
सतहत्तर साल हो गए ये जो आज का दिन का जो अभियान था, लेकिन पहले तो हम स्वीकारें कि हमें कई कमियां हैं और हम एक सशक्त राष्ट्र, मजबूत राष्ट्र, आनंदी राष्ट्र, रोजगार वाला राष्ट्र, गर्व वाला राष्ट्र बन सकते हैं, मगर बने नहीं हैं। तो हम देख लें कि क्या हुआ। बहुत काम हुए, बिजली आई, पानी आया, आबादी बढ़ गई, पेड़ कट गए, तो दोनों भी है। अब हमको देखना ये है कि हम नए लोगों के साथ, ये जो नई पीढ़ी है उनके साथ स्वावलंबी का, स्वाभिमान का, ये अभी जिस कैंपस में बैठे हैं वो गौतम बुद्ध ने बोला था कि अप्पो दीप भव, यानी अपना प्रकाश खुद बनो, यानी केवल सरकार, केवल रिजर्वेशन, केवल ये पैसा मांगने के बजाय, भिखारी बन के बजाय स्वाभिमानी बनो, सवाल करो। तो हम तो यही कहेंगे कि आज के दिन के बाद में हम चाहते हैं कि सब लोग ये सोचना शुरू करें कि हम अपने गांव में, अपने वार्ड में, अपनी जाति में, अपने समाज में, अपने स्वभाव में क्या नया काम कर सकते हैं और किस तरीके से हम रोज़गार पैदा कर सकते हैं। और हमारे साथ जो japan के भाई साहब आए हैं, ये भी बोलेंगे मल्होत्रा जी, इरमिल जी जर्मनी से है, लेकिन ये साउथ में बहुत काम कर रही है। तो इनका भी कहना ये है कि पहले अपने को पहचानो, आप कौन हो, आपका स्वभाव क्या, भिखारी है क्या, आपके क्या दम नहीं है, हाथ नहीं है, पैर नहीं है, दिमाग नहीं, क्या नहीं है, लेकिन क्यों अपन सरकारी नौकरी, सरकारी ग्रांट, सरकारी ये शहर की तरफ भागने के बड़े। तो कई समस्याएं हैं, लेकिन इसमें सबसे बड़ी समस्या है सोच बदलने की। तो हमारा ध्यान दुबे जी आजकल सबसे पहले ये है, अपवादों को ढूंढो। अपवाद जो अच्छे लोग हैं, जिन्होंने अपने नाम से पेड़ लगा लिए हैं, स्कूल चला रहे हैं, तालाब कर रहे हैं अपने पैसे से, और ऐसे लोग बहुत हैं। तो हम कैसे उनको एक मंच दे, नाम दे, पहचान दे, अच्छे मीडिया वालों को लाए, जिससे लोगों को विश्वास पैदा हो कि अच्छाई भी बहुत है।
और लोग अनुकरण कर सकें देख करके।
और दूसरा पॉइंट ये है, उसको फैलाने के लिए अनुकरण करना, जिसमें मीडिया का बहुत बड़ा रोल है, पत्रकारों का है, ग्राम सरपंचों का रोल है कि अच्छे लोगों को आगे लाओ और फैलाओ। फैलाने का धंधा, ऐसा हमारा मतलब होता है।
अब हम मैडम की तरफ रुख करेंगे। Madam, what is your opinion Indian development?
Um, Indian development is not sustainable. And that is why we are working on uh, sus- holistic sustainable development. That means all encompassing and future oriented. Um, for example, um, people should not be de- no more dependent on grants and subsidies by the government, which has killed their entrepreneurship.
Yes.
People should uh, be their own entrepreneurs, which is possible, and only they, they have the, the have developed the attitude of waiting till the government or some N G Os or some other uh, agencies uh, do something for them, do projects for them which they don't need at the ground. Hmm? This is also the thing. They should, the um, uh, sustainable development has to be um, inclusive. And uh, people at the ground, they have to be um, involved from the beginning, all of them.
Yes.
They have to be asked because they know best what they need and what they don't need. And we should not just uh, waste money for things which are not sustainable. And this is what we are doing. Uh, we try to um, um, identify business opportunities, uh, non-exploitative business opportunities in villages, so the people become independent. And you were mentioning that uh, term Swabhimani, uh, the, the, the Dignity of people should be built up.
dignity आ जी
With this uh, being dependent from government and other agencies, grants and all, means they are beggars. Dignity is not there, they are dependent. So it is possible to make them into entrepreneurs and they can do team farming. And another leg we are following is, of course, uh, in um, environment protection, means um, wa- water problem we al- already have in India, heavy water problem.
hmm Hmm
Then uh, also pe- um, uh, pesticides, uh, we are poisoning ourselves with the pesticides. So organic farming is the task of the hour, and this is what we are propagating and what we try to, I mean, we are volunteers.
मतलब फैला भी रहे और सीख भी रहे, दोनों कर रहे।
जी जी हाँ जी जी हाँ जी जी हाँ जी हाँ।
Yeah.
या
आ, मैडम ने बड़ी बात कहा कि किस तरह से हम जिस तरह से ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देना चाहिए वो हम नहीं दे पा रहे हैं, जिस तरह से लगातार कीटनाशकों का प्रयोग करके धरती का हम नाश कर रहे हैं उस पर भी इन्होंने किया।
बस। हम्म
और जो वाटर लेवल जो लगातार धरती के भीतर का पानी ख़त्म हो रहा है उस पर भी आपने चर्चा किया।
हम्म
और जो सबसे महत्वपूर्ण बात थी वह यह था कि हम जो स्वतः रोजगार करेंगे उसमें डिग्निटी, गरिमा की अनुभूति करेंगे।
हम्म हम्म
अब हम आगे चलते हैं और बढ़ते हैं
मल्होत्रा जी।
मल्होत्रा साहब के साथ।
जी नमस्कार जी।
आ, बताएं सर, क्या कहना है आपका?
हम लोग तो खैर में
जैसे भारत और japan दोनों को आपने देखा, प्लीज थोड़ा सा
जी जी जी
आ, दोनों को आपने देखा और japan ही नहीं देखा, बहुत से देशों को देखा है, तो क्या करना चाहिए?
जी जी।
जैसे विदेशों में क्या है, हमको विदेश से अनुकरण क्या करने की जरूरत है?
अच्छी चीज क्या सीखते हैं?
देखिए देखिए अच्छी चीज़ें कुछ तो हम है।
जी जी
और japan जो है द्वितीय विश्व युद्ध के बाद उनका सब कुछ नष्ट होने के बाद भी अपने आप को आगे बढ़ाए और विश्व की दूसरी अर्थव्यवस्था बनी, सेकेंड इकोनॉमी बनी।
जी
आज तक अभी भी अभी चल रहा है, थर्ड इकोनॉमी पे आ गए हैं अभी एक न चाइना के बाद में, लेकिन फिर भी उनके पास काफ़ी स्ट्रांग है, काफ़ी मजबूत है।
जी जी
और लेकिन उनका ये रहा कि एक देश को एक साथ होने की आवश्यकता है।
जी।
तो japan की सबसे मुख्य विषय ये रहा कि देश एक साथ रहा विश्व के बाद, विश्व युद्ध के बाद भी परेशानियां आई, परेशानियां आई तो सबके पास आई, तो सब एक साथ परेशानी झेलने के लिए तैयार थे।
जी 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 जी।
तो यहाँ हमारे यहाँ है कि परेशानी आई तो हम दूसरे की परेशानी नहीं झेलें, हम क्यों झेलें।
जी।
कोई अगर समस्या आपके शहर
और दोषारोपण दूसरे पर करते जाएंगे।
और अगर कोई समस्या जैसे आपके सड़क पे कोई समस्या होती है तो यहाँ पे लोग तमाशा देखने वाले, वीडियो बनाने वाले ज़्यादा हो गए हैं और उस समस्या का हल ढूंढने वाले कम दिखाई देते हैं।
जी जी जी।
तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। और एक जापानियों में एक अच्छी खास बात रही कि टीम वर्क, वो पूरा टीम वर्क के साथ काम करते थे।
टीम वर्क, जी
तो इस विषय में उन्होंने देश में जो भी साधन उपलब्ध थे उस साधन को उन्होंने एकीकरण किया।
जी।
अब हमारे देश में बहुत सी चीज़ सर्व साधन संपन्न हैं, फिर भी एक अमीर देश के वासी गरीब क्यों हैं?
जी। जी।
तो जब अमीर देश के वासी गरीब हैं तो इसमें हमारी ही अपनी कमी है।
जी।
और हम ये चाहते हैं कि विदेशी लोग आएँ और विदेशी लोग यहाँ का भला करें, विदेशी कंपनी भला करें, तो ये होने से रहा।
जी।
तो हम लोग को खुद ही आगे बढ़ना पड़ेगा और इसको आखिरकार मूर्त रूप देना पड़ेगा।
आ, सर बीच में एक सवाल करना चाहूँगा।
जी
छः अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस और आठ अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को बम ब्लास्ट हुआ था आ, japan में और लाखों लोग मर गए, तहस नहस हो गया और उसका असर आज भी है।
जी जी।
तो ऐसी क्या खूबी है जापानियों में कि उसका असर नहीं हुआ और लगातार डेवलपमेंट किए जा रहे हैं, विश्व के विशेषांक बने हुए हैं?
ऐसा है कि शायद आप उसको कुछ अगर साइंटिफिक तरीके से कहें तो एक डी एन ए भी कह सकते हैं कि उनके डी एन ए में ऐसी कुछ खूबियां हैं, कुछ लोग कहते हैं।
जी जी जी।
और जिस तरह आप बिल्ली को कितने भी ऊपर से फेंक दें तो वो अपने पंजे के बल पे ही गिरेगी, तो उसी तरह ये जापानियों का भी रहा कि कितना भी परेशानी के दौर पे वो एक धैर्यवान कौम है।
जी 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 जी।
तो धैर्यवान है और टीम वर्क में जो काम करते हैं वो निश्चय ही निश्चय ही सफल होते हैं। तो टीम वर्क में एक साथ एक होना, किसी में अब हमारे यहाँ विभिन्न प्रकार के मतावलंबियाँ हैं, तो हमारे मत दूसरे हैं, दूसरे के मत, भाई मैं ये
जी। सर क्या करना चाहिए? विषय पर आते हैं कि अब भारतीय लोगों को बहुत हो गया, बलिदान हमने किया और हम देश है वीर जवानों का, अलबेलों का, मस्तानों का, और हम विश्व गुरु रहे हैं, तो अब क्या करना चाहिए?
जी जी।
ऐसा कुछ है नहीं।
तो अब हमको सिर्फ यही करना है कि जो हमारे पास सर्व सर्व उपलब्ध संसाधन है उस संसाधन को एकीकरण करके सब लोगों को एक साथ होके लोगों की टांग खींचने के बराए बराबर बजाय आप अपना हाथ दें।
जी। जी। जी।
हाथ देने से उनको सहारा दें।
जी।
तो टांग खींचने के लिए बजाय अगर आप सहारा देंगे, हाथ देंगे, तो हम लोग सब बढ़ जाएंगे आगे।
बहुत बढ़िया। हम उसको दूसरे शब्दों में बोलते हैं दुबे जी कि ये किताब है मार्केटिंग the unmarketed.
जी Ji.
यानी पहले अपने को समझो कि आप क्या है, आपकी खुराक क्या है, खाना क्या है, ज़मीन क्या है, संस्कार क्या है, गाय क्या है, जात क्या है, और फिर आप उसको परीक्षण करके मैदान में उतरो।
जी
तो आपने पूछा ना क्या किया जाए, तो, तो हमारा पहला पॉइंट होगा अपने को पहचानो और मार्केटिंग सीखो।
जी जी जी
जब तक हम अच्छी चीज़ की कदर नहीं करेंगे, चाहे वो अच्छे विचार हो, अच्छा मीडिया वाला हो, अच्छे आइडियाज़ हो, अच्छा पानी हो, अच्छा दूध हो, अच्छी गाय हो, अच्छा परिवार हो, तो हमको अच्छाई की कदर करना चाहिए। पहला अपने को पहचानना चाहिए और फिर मार्केटिंग सीखना चाहिए। और जो इन्होंने बोला डिसिप्लिन और डी एन ए बोला इन्होंने कि बंदर चाहे
जी
तो ये हमको देखना पड़ेगा कि हम किस किस से क्या क्या अच्छाई ले ले।
जी
और हमारे एम्बेसीज का बड़ा दोष है, ये जितनी भी हमारे एम्बेसडर है ना, सब केवल अंदर बैठे रहते हैं।
जी
अरे उनको देखना चाहिए वहाँ उस देश में क्या क्या अच्छा है जो हमारे देश के, और सरकार से हटकर जनता के साथ पेड़ों में, पानी में, दूध में, रोजगार में, पढ़ाई में, शिक्षा में, क्या ये सारी की अगर आपको रुचि हो तो दुबे जी का नंबर आपके पास में है, हमारा नंबर दुबे जी दे देंगे।
जी जी
मेरा नंबर है Kamal Tawari nine three seven double three six zero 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 six. तो इसका ईमेल हम भेज देंगे। ये किताब जो है ना, ये कंप्यूटर में फ्री में अवेलेबल है।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी जी जी
अगर आपको पढ़ना हो और कुछ करने की तमन्ना हो ज़िंदगी में कि नहीं हमको कुछ करना है, तो इस किताब को पढ़ो। इसका हिंदी भी निकाल रहे हैं।
जी हाँ जी
सवाल करो और अच्छे लोगों के साथ बैठो। या केवल निगेटिव, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, वो नहीं, छोड़ो इसको। आप तो ये सोचो आप क्या कर सकते हो और आप धंधा कैसा बढ़ा सकते हैं, अच्छे लोगों की अभिनंदन कैसा करें, और मार्केटिंग the unmarketed, ये शब्द सीख लो कि शुभ लाभ के साथ।
जी जी
एक तो ये सीखो हरदम सकारात्मक हरदम, और हरदम केवल समय बीड़ी में, गप में, तमाकू में, इसमें मत गवाओ।
सकारात्मक,
ये हरदम अच्छा सोच के साथ देखो क्या धंधा बढ़ सकता है। मल्होत्रा साहब जैसे बहुत लोग हैं, जो इरमिल जी जैसे मल्होत्रा जी, जो अपने पैसे से पूरा भारत के लिए चिंतित है कि भाई क्यों नहीं जागता है, क्यों नहीं जागता है, क्यों नहीं जागता है। तो दुबे जी का काम है कि अच्छे लोगों का ये करे। और अब हम दुबे से अनुरोध कर रहे हैं कि अच्छे लोगों के अभिनंदन के साथ साथ गांव में जो काम अच्छा हो सकता हो, तालाब में, पानी में, पेड़ में, कम खर्चे में, प्रधानमंत्री जी का ये कॉन्स्टिट्यूशन, मैं तो कहूँगा आप इसको अडॉप्ट कर लो।
जी जी।
बनारस को हम चाहते हैं दुबे जी के साथ हम वो, वो ले ले, अडॉप्ट, गोद ले ले, और फिर गोद लेके यहाँ पर गांव-गांव में गांव के साथ एक नई नियोजन की प्रक्रिया, दिल्ली से नहीं होगा, बम्बई से नहीं होगा, लखनऊ से नहीं होगा, ये होगा तो गांव में होगा, गांव वालों से होगा।
जी गोद ले लें। जी
इस पे हमारा अनुरोध है दुबे जी कि इस किताब के साथ लीडरशिप पर चर्चा कराए ब्लॉक में और शुभ लाभ के साथ।
जी हाँ। आ, सर एक छोटा सा सवाल, आ, लोग यदि आपसे कुछ जानना चाहेंगे, मैं चाहूँगा अनावश्यक परेशान नहीं करेंगे, लेकिन अगर कुछ पूछना हो तो वह समय कब उपयुक्त होगा जब आपके नंबर पर बात करेंगे?
वैसे तो हम मैं ज़्यादा पसंद करता हूँ सवेरे का टाइम, तो अगर आप अपने सवाल व्हाट्सएप पे डाल दे, मेरा व्हाट्सएप नाइन नाइन यही नंबर है nine three seven double three six zero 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 six, यही व्हाट्सएप नंबर है।
जी जी अच्छा, यही यही नंबर है?
इसमें डाल दो, ग्रुप बनाओ, दस लोग, पंद्रह लोग, बीस लोग, और अगर आप उसको गांववार या एरिया वार ले लो, जैसे ब्लॉक ले लो, गांव ले लो, धंधेवार ले लो, तो फिर अपन उस पर चर्चाओं का दौर करके, समस्याएं तो आएगी ही, कठिनाइयां तो आएगी ही, मगर फिर भी जिन्होंने रास्ता निकाल दिया उनसे अपन सीखेंगे।
जी
तो हम तो आपके साथ बिल्कुल अवेलेबल है। हम चाहते हैं बनारस का एक विश्व गुरु का मॉडल निकल जाए, जो लोग देखने आए कि भाई बनारस में कैसे अच्छा काम हुआ, प्रधानमंत्री जी भी है, बाबा विश्वनाथ भी है, बड़े बड़े मस्जिदें भी है, तो क्यों नहीं दुबे जी की लीडरशिप में मीडिया से परिवर्तन, पत्रकारों से परिवर्तन, ऐसा एक नारा चालू कर दे अपन आज से ही कि संपूर्ण क्रांति में जो नहीं हुआ वो अब होगा, लोगों के साथ, महिलाओं के साथ, गांव वालों के साथ, पारदर्शिता के साथ, शुभ लाभ के साथ, भारत की अस्मिता को पहचानते हुए japan के साथ।
जी japan के साथ हमें सीखने की आवश्यकता है।
या japan बहुत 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 सीखने की जरूरत।
अच्छा जहाँ से भी मिलेगा हम सीखेंगे। यह थे श्री kamal tawari जी, ghazipur में डी एम थे बयालीस साल पहले और अभी भी लगे हुए हैं। और सर लोग आराम कर रहे हैं, I A S, I P S, I F S सब अब नौकरी किया उसके बाद फिर आप क्यों ये सब, जैसे क्या लगता है आप भी आराम करते हैं इसे ही?
हमारा तो सीधा कहना है, जिसमें मज़ा आए ना वो करो। अगर आपको सोने में मज़ा आता है तो खूब सो, अगर आपको घूमने में मज़ा आता है तो खूब घूमो। लिखने में, पढ़ने में, हमको जवान लोगों से मिलने में मज़ा आता है। हमको जब आशावादी लोग मिलते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। हमको नवयुवकों के साथ में, बच्चों के साथ में, और जो लोग थके आ रहे हैं उनसे हम बातें नहीं करते, क्योंकि वो तो खुद ही थका आ रहा है, तो हमको क्या वो थका आ रहा है बताएगा। तो हम कहते हैं भाई अच्छे लोगों से मिलो और उमंग के साथ जियो, उमंग के साथ।
हाँ
और नए लोग बहुत काम कर रहे हैं, उनसे सीखो। और मल्होत्रा जी जैसे लोग जो japan में जाकर भारत की चिंता कर रहे हैं, वो आशा की किरण है।
मल्होत्रा जी, यहाँ कुछ आपने सोचा है जैसे कूड़ा कचरा है, आप इस तरह से इतना कचरा जिधर आप जाएंगे गड्ढा सड़कों में कचरा और ये सब, जैसे कैसे इसको ठीक किया जाए?
हाँ हाँ, भरा पड़ा है।
देखिए, ऐसा है कि हम लोग ने पिछले कई वर्षों से टेक्नोलॉजी, जापानी टेक्नोलॉजी के द्वारा उत्तर प्रदेश के विकास के लिए काफ़ी बीड़ा उठा रखा है और समय समय पर हम लोग अपनी टेक्नोलॉजी का प्रोत्साहन और समारोह वगैरह करते रहते हैं, दिखाते रहते हैं कि कैसे हम लोग सफाई करें।
जी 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 जी
और यही नहीं, और सस्ते में, अच्छे में, जो कि भारतीयों के मानक पे खरी उतरे, वो टेक्नोलॉजी द्वारा हम लोग अपने द्वारा ये सफाई सफाई कर सकें।
जी जी
और साथ ही भी इस बार हम लोग ने पिछले वर्ष काशी हिंदू विश्वविद्यालय में
जी
ड्रिंकिंग वाटर सॉल्यूशन के लिए एक समग्र कार्यशाला आयोजित की थी, जिसमें कि गंग और दिल्ली में भी क्रियान्वयन के हाँ क्रियान्वयन के लिए क्रियान्वयन के लिए इस वर्ष हम लोग अपना आगे कदम बढ़ा बढ़ा रहे हैं जी।
जी क्रियान्वयन क्रियान्वयन कब होगा, इम्प्लीमेंटेशन कब होगा? सर कार्यशालाओं को देखते देखते और यह अब तक जो क्रियान्वयन हुआ है उसको बताइए सर।
अब तक
क्षमा करेंगे, क्रियान्वयन हुआ क्या जैसे?
मैं अगर थोड़ा सा टोकूं,
हाँ जी हाँ
अपन टैक्स भी दे रहे हैं साफ सफाई के नाम पर, लेकिन आप गली में बनारस में कहीं चले जाओ, मल्होत्रा जी गंदगी है कि नहीं?
जी हाँ जी हाँ। जी
जोर से बोलिए ना, है।
हाँ है, है, है।
क्योंकि हम झाड़ू लगाने का नाटक करते हैं, क्योंकि हम पेड़ लगाने का नाटक करते हैं, क्योंकि हम अच्छे लोगों को आगे लाने का नाटक करते हैं।
जी हाँ।
ये जब तक नाटक की कल्चर नहीं खत्म होगी तो हमारा पता है कि वार्ड को पकड़ो।
जी हाँ।
हम इनके भी साथ पीछे पड़े हैं कि वार्ड को पकड़ो, वार्ड में जो स्कूल है उसको पकड़ो, मंदिर है, मस्जिद है, उनको पकड़ो कि आपका वार्ड अगर गंदा है तो आपका वार्ड का मेंबर है, जो हारे हैं वार्ड के मेंबर उनको पकड़ो, और जो कल लड़ना चाहते हैं वार्ड की लीडरशिप के लिए कि मैं वार्ड में अच्छी नेतृ नेतृत्व दूंगा, लीडर अच्छा बनूंगा, उसको बोलो नाटक मत कर।
जी जी जी।
तेरे को नाम चाहिए, पद चाहिए, पैसा चाहिए, प्रधानमंत्री बनना है, राष्ट्रपति बनना है, जो बनना है बन, लेकिन नाटक मत कर। तो इसका मतलब हुआ वार्ड को अपनी साफ सफाई, अपनी गंदगी दूर करना, अपनी पढ़ाई, अपना पेड़ लगाना, अपनी शिक्षा, अपना सारा वार्ड से शुरू होगा। तो हमारा पहला उत्तर यह है कि हम मल्होत्रा जी के साथ बात कर रहे हैं कि हम बनारस के वार्डों की चर्चा करें। आज हम डी एम से भी बात करेंगे और वार्ड के लोगों को बोलेंगे भाई अपने अपने वार्ड का रोज साफ सफाई स्कूल के साथ वार्ड के वालों ने करना चाहिए। लोग नहीं आएंगे, अरे भाई लेकिन शुरू तो करो ना। आज कल आज दो आएंगे, कल बीस आएंगे, पच्चीस आएंगे, फिर हो सकता चले जाएंगे। आप नाटक नहीं करो, क्योंकि इस देश की आत्मा को मारा है नाटक ने। हर चीज में नाटक, भाषण में नाटक, म, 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 दिखाने में नाटक। तो ये फिल्म फिल्म का छोड़ दो, फिल्म तो ठीक है। अब हमको करना पड़ेगा वार्ड का लेकर असली झाड़ू। इसमें महिलाओं को, युवाओं को और स्कूल वालों को आगे आना चाहिए कि भाई वार्ड में गंदगी अगर है तो वार्ड वालों की जिम्मेवारी। तो आपका सवाल में ये कहेंगे मीडिया को भी वार्ड ले लेना चाहिए। अमर उजाला, जागरण, जितने बड़े बड़े अखबार है वो एक एक वार्ड क्यों नहीं ले लेते? उसमें लीडरशिप का ट्रेनिंग, सोच बदलना, क्या क्या योजना है सरकार की, बिजली, पानी, ऊपर से ये गंदगी। देखिए अगर हम जागेंगे नहीं समय रहते हुए तो हमको इतिहास माफ़ नहीं करेगा। बाद में हम चाहे जो चिल्लाते रहे, इस वक्त तो हर एक को जागना चाहिए और अपने से हो वो करना चाहिए, दोषारोपण करके कुछ नहीं हो।
इतिहास माफ नहीं करेगा यदि हम नहीं जगे।
हाँ
बड़ी बात कहा kamal tawari साहब ने। इसी के साथ हम उपसंहार करते हैं आज की इस वार्ता का। वार्ता करने का बहुत मन था, लंबा हो रहा है, तो आप कितना जग रहे हैं और हमसे भी आप कहिए कि भैया आप केवल भाषण देंगे कि कुछ करेंगे।
हाँ,
मैं भी दिखाऊंगा, आप भी दिखाइए। और kamal tawari साहब ने अपना ईमेल दिया है, अपना व्हाट्सअप नंबर दिया है, ईमेल आप दे दें सर। ईमेल
ईमेल है मेरा D R Kamal Tawari I Kamal Tawari at Gmail dot com, D R Kamal Tawari at the rate Gmail dot com.
D R Kamal Tawari at the rate Gmail dot
लेकिन हम चाहेंगे कि बनारस में एक ऐसा मंच बने।
com. Madam, what is your email?
My email address, Imi Marla, I M I Marla, M A R L A, uh, at A O L dot com.
Yes, यह रहा मल्होत्रा साहब, आप भी बता दें, क्योंकि लोग जान छोड़ेंगे नहीं, लोग लगेंगे और
जी जी।
पीछे पड़ना ही पड़ेगा, उसके बगैर अपने आप परिवर्तन नहीं आएगा, पढ़ना पड़ेगा।
पीछे पड़ेंगे। और आप पीछे पड़िए, पीछे पड़िए, मैं चाहता हूं हमारे भी पीछे पड़िए और सबके पीछे पड़िए।
हाँ, पूछो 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 पूछो।
बताएं sir.
Indian Association of Japan at the rate Gmail dot com,
email. अच्छा,
Indian Association of Japan at the rate Gmail dot com, यह रहा मेल।
association of Japan Gmail dot com. जी जी, बहुत धन्यवाद।
आ, सर एक एक चुभता हुआ सवाल थोड़ा सा, लोग एक सवाल करेंगे, यार ठीक है, आप आप किस बैच के आई ए एस हैं सर?
सिक्सटी एट, अड़सठ,
अड़सठ का। <laughs> चलिए, लंबा कालखंड हुआ। आ, लोग कहेंगे कि टावरी साहब पता नहीं डी एम कमिश्नर रहते हुए यह सब किए कि बाद में आई ए एस जब सेवानिवृत्त होने के बाद इनका राष्ट्रहित तभी अकल आई।
तभी अकल आई, रिटायरमेंट के बाद अकल आई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
सर
दोस्तों ऐसा है, आ, ये बात तो सही है कि रिटायरमेंट के बाद आदमी को समय मिलता है, घूमता है, ज़्यादा लोगों से मिलता है, लेकिन चूंकि मैं जब नौकरी में था तभी मैं घूमता फिरता था, तभी मैंने किताबें लिखी थी, तभी मैं लोगों को बोलता था कि ये सरकार आपकी है, ये आई ए एस वगैरह जो है ये सरकारी नौकर है, इनका काम है मिले, बताए, और कठिनाई हो तो बोले, और नहीं फिर भी कोई दबाव डालता हो ज़बरदस्ती बोले भाई मेरा ट्रांसफ़र करवा दो।
जी जी जी
अफसर ने तो हरदम ट्रांसफ़र के लिए तैयार होना चाहिए, उसको पैसा मिलता है, कोई उपकार नहीं है।
जी।
मेरा पहला पॉइंट है कि अच्छे लोगों को आगे आना चाहिए और इंतज़ार नहीं करना चाहिए मैं कल करूँगा, परसों करूँगा, नरसों करूँगा। जहाँ तक मेरी बात है मैं अपवाद हूँ, लेकिन अच्छे अफसरों को ढूंढना शुरू कीजिए, बहुत मिलेंगे। ऐसी बात नहीं कि भारत में अच्छे लोग नहीं हैं, अच्छे सोच नहीं है, अच्छे पंडित नहीं है, अच्छे वैद्य नहीं, बहुत है। केवल अपने को तलाश करना पड़ेगा और उनका परीक्षण करना पड़ेगा। किसी के कहने से मत मानना कि ये अच्छा है या खराब है, अपना दिमाग लगाओ। अपो दीप भव यहाँ आता है, इसलिए हम यहाँ बैठे हुए हैं कि गौतम बुद्ध हमको सबको प्रश्न करने की ताकत दे। और गीता में अठारहवां अध्याय का तिरसठवां श्लोक जरूर पढ़िए, जो कृष्ण ने अर्जुन को बोला है कि अपना दिमाग लगा, प्रश्न करो, अपना दिमाग लगाओ। और kingdom of God lies in you, ये कभी मत भूलना कि आत्मा परमात्मा एक है, आप में वही है जो आत्मा में परमात्मा में है, वही गधे में भी है, वही घोड़े में भी है, गाय में भी है। तो अपने को शाकाहार अहिंसा की भी बात करना पड़ेगा।
आइए दोस्तों, कल कभी नहीं आता, शुरुआत आज ऐसे ही करते हैं।
अभी से
और ये हमारी फंडामेंटल ड्यूटी भी है, संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल ड्यूटी डिफाइन की गई है, तो उसे हम शुरू करते हैं कि देश के लिए हम सब कुछ करेंगे। विनम्र भाव से आप तीनों को हम नमस्कार करते हैं।
नमस्ते,
Thank you madam, ओके,
जय जय हिंद।
शुभकामनाएं, शुभकामनाएं।
धन्यवाद।